हेलो स्टुडेंस वेल्कम टू आर यूटुब चैनल एक्सपिरियंस चुटर हमारे यूटुब चैनल एक्सपिरियंस चुटर में आपका स्वागत है आज हम लोग डिसकूस करेंगे क्लास 12 कमेस्ट्री चैप्टर 10 हेलो एलकेंज एंड हेलो एरेंज NCERT Solution Part 13 आज के क्लास स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से निवेदन है कि आप हमारा YouTube चैनल को सब्सक्राइब केजिए और हमारे वीडियोज को ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा सेर केजिए और लाइक केजिए बेल आइकन के नोटिफिकेशन को किरिपया ओन कर लें जिससे आप हमारे कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे चलिए आज का लेसन सुरू करते हैं आज हम लोग स्टार्ट करेंगे Q10.20 The treatment of alkyl chloride with aqueous KOH leads to the formation of alcohol but in presence of alcoholic KOH Alkenes are major products चलिए इनका answer देखते है So, 10.20 का का answer को पहले समझाते है क्या होता है जब हम alkyl chloride को aqueous KOH के साथ treat करते है तो वो aqueous KOH completely ionized हो जाता है तो यह क्या बनाता है के plus OH minus sign बनाता है ठीक है तो इसमें OH minus sign जो होता है एक strong nucleophile होता है होता है ठीक है और वो alkyl chloride के साथ alkyl chloride के साथ substitution reaction बनाता है तो substitution reaction देता है तो मालेजे यह alkyl chloride है और यह koh है यह aqueous है aqueous koh है तो यहां से यह हंड जाएगा यह OH minus है तो यह nucleophile की तरह act करता है और यह r group के साथ attach हो जाता है और यह alkyl बना देता है hol बना देता है और क्या छोड़ देता है यह kcl छोड़ देता है और यह हमारा alkyl chloride ठीक है इस तरह से aqueous koh के साथ alkyl chloride क्या देता है alcohol देता है ठीक है correct है अब अब alcoholic alcoholic koholic qh क्या कि पास क्या होता है r o minus आएन होते है r o minus आएन होते है जो कि एक strong base है यह क्या है strong base है ठीक है यह एक strong base है जिसके कारण यह बीटा कार्बन से alkyl chloride के बीटा कार्बन में से एक hydrogen abstract कर लेता है ठीक है निकाल देता है और alkyne दे देता है तो अब reaction ऐसा होगा यह मालिजे यह है यह alkyl chloride है यह alkyl chloride है यह alkyl chloride है और plus koh के साथ यह react करता है तो alkyl chloride के वो इसके साथ यह react करता है तो यह बनाता है तो अब क्या पहले यह रेखते हैं यह alpha carbon atom हो गया अब यह beta carbon atom है अब यह beta carbon atom में से hydrogen extract कर लेता है तो यहाँ पे क्या बचता है यहाँ पे RCH एक hydrogen निकल गया तो यहाँ पे double bond बन गया CH2 यह बन जाता है और यहाँ पे KCl और H2O बन जाता है तो यह बन गया alkene ठीक है तो अई ही लिखना है आपको और यह reaction क्या है यह elimination यह उपर वाला क्या था substitution reaction यह reaction क्या है elimination reaction ठीक है तो यही difference है फिर से इसको एक बार कर लेते हैं aqueous की वो एज क्या देता है minus hydroxy line देता है जो की एक strong nucleophile है ठीक है जब वो alkyl chloride के साथ react करता है तो वो R के साथ मिलके alkyl group के साथ मिलके alcohol बनाता है और कि Cl को अलग कर देता है यह living group है Cl ठीक है अब यह substitution reaction हो जाता है क्लोरिन को substitute करके hydroxyl group alkyl group के साथ attach हो गया और alcohol बना दिया इसलिए यह substitution reaction है ठीक है अब alcoholic को ह में क्या होता है RO minus ion होते है जो की strong base होता है ठीक है अब strong base होने के कारण यह क्या करता है बीटा कार्बन में से एक hydrogen को abstract कर देता है और जिसके कारण बीटा कार्बन एक्टम में बीटा जिसके कारण बीटा कार्बन एक्टम के साथ एक double bond बन जाता है और वो alkene बन जाती है और यह एक elimination reaction है ध्यान दीजेगा है यह एक elimination reaction है तो यह है आपका इस question का answer जस्ट आपको words में लिख देना है दो reactions का example देना है बस खतम चलिए आगे बढ़ते हैं next question है 10.21 10.21 है तो question है primary alkyl chloride ठीक है C4H9BR A react with alcoholic KOH oh sorry react with alcoholic KOH to give compound B ठीक है alcoholic KOH के साथ C4H9BR react करता है और वो एक compound B देता है compound B is reacted with HBR to give C B HBR के साथ react करता है एक compound C देता है which is an isomer of A जो कि isomer है A का when A is reacted with sodium metal it gives compound D ठीक है अब sodium metal के साथ A को react करते है तो compound B मिलता है उसके बाद C8H18 which is different from the compound formed when N-butyl bromide is reacted with sodium ठीक है give the structural formula of A and write the equation for all the reactions चलियो इसको solve करते है अब C4 H9 BR से दो प्राइमरी अलकाइल हलाइट्स बनते हैं एक है N-butyl bromide दूसरा है iso-butyl bromide ठीक है दो मिन प्राइमरी अलकालाइट्स बनते हैं एक हो गया N-butyl bromide दूसरा है iso-butyl bromide चलियो दोनों का formula लिख देखते हैं पहले N-butyl bromide का CH3 CH2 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 और यह हो गया N-butyl bromide का formula है ठीक है iso-butyl bromide का formula हो गया अब क्या है compound A compound A जो है आइदर यह वाला है और यह वाला है means आइदर वो N-butyl bromide है और iso-butyl bromide है ठीक है अब compound A react करता है sodium metal के साथ एक compound B देता है जिसका molecular formula C8 H18 है ठीक है अब यह जो है different है N-butyl bromide के से और इसलिए यह यह जो है वो iso-butyl bromide हो सकता है iso-butyl bromide है ठीक है अब question में यह आप दिया गया कि जब हम A को sodium के साथ react कराते है तो एक compound बनता है जो है C8 H18 ठीक है A को हम react कराया किसके साथ sodium के साथ मालेजे है तो एक compound बना B और जिसका formula है C8 H18 अब यह बोल रहा है जब हम N-butyl bromide को react कराएंगे sodium के साथ जो भी बनेगा उससे यह different है उससे यह compound different है मतलब कि N-butyl bromide तो होई नहीं सकता है यह वाला तो नहीं हो सकता है तो अब क्या है यह वाला हो सकता है ठीक है इस statement से यह पता लगा कि यह हमारा isobutyl bromide है ठीक है अब reactions देखते हैं इसका अब मा लेजिए CH3 N-butyl bromide को sodium के साथ react कराते है क्या मिलेगा हमें वो देखते पहले CH2 BR यह हो गया N-butyl bromide ठीक है इसको हम react कराते हैं sodium के साथ में उर्ज रियाक्शन ड्राइथर के presence में यह देता है उर्ज रियाक्शन तो यह क्या देती हैं आकको यह देती है CH3 CH2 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 और यह CH3 देती हैं यहां तक तो यह बन गया अपका N-octane ठीक है और यहां पे 2-N-A-B-R निकल गया करक्ट है अब isopropyl bromide तो A तो यह है नहीं यह A है नहीं क्योंकि वो different compound देता है ठीक है अब isopropyl bromide CH3 CH CH2 BR और यहां पे CH3 हो गया तो यह compound हो गया isobutyl bromide ठीक है यह हो गया A सिंस N-butyl bromide A नहीं है तो isobutyl bromide है A ठीक है यह उर्ज reaction में sodium और dry ether के साथ के साथ क्या देता है उर्ज reaction यह क्या देता है CH3 CH CH CH2 CH2 CH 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 और CH3 यहां पे एक methyl group और यहां पे एक methyl group ठीक है तो इसका नाम हो गया naming कर लिजे 1,2 numbering कर लिजे 3,4,5 और यह 6 तो 2,5 dimethyl 2,5 dimethyl hexane hexane तो यह हो गया compound B ठीक है तो compounding हो गया 2,5 dimethyl hexane अब आगे बढ़ते हैं question से question के अब यहां पे दिया गया है कि compound A react करता है alcoholic KOH के साथ और compound B देता है ठीक है तो compound B क्या होगा तो compound A जब react करेगा तो isopropyl chloride जब react करेगा alcoholic KOH के साथ वो क्या देगा 2-methyl propane देगा तो अब इसका reaction क्या होगा सिंपल है CH3 CH CH CH3 और यहां पे बनी गया CH3 तो यह हो गया isobutyl chloride isobutyl chloride isobutyl chloride isobutyl bromide ठीक है यह isobutyl bromide जब alcoholic KOH के साथ react करता है एलकोहलिक कोह के साथ इसको hit करते हैं तो क्या बने क्या होगा dehydro halogenation hydro halogenation reaction होता है ठीक है तो उसे क्या बनता है CH3 C double bond CH2 dash CH3 यह बनता है तो यह बन गया 2 methyl 2 methyl propane 2 methyl propane ठीक है propene प्रोपेन नहीं propene double bond और HBR निकल गया तो major product यह हुआ तो B हो गया आपका 2-methyl propene ठीक है अब B react करता है HBR के साथ तो एक compound देती है C C और जो की एक isomer है A का ठीक है तो C क्या होगा 2-bromo 2-methyl propane होगा सिंपल है वो एक isomer भी है A का अब reaction कैसे होगा अब यह लीजिए यह हो गया double bond CH2 और यहां पे CH3 हो गया अब 2-methyl methyl propane यह था हमारा compound B यह react करेगा HBR के साथ इस reaction को क्या कहते है Markov Nikov addition addition ठीक है Markov Nikov addition के साथ यह बन गया हमारा CH इधर चारो तरफ बन गया CH3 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 ठीक है तो यह हो गया compound हो गया हमारा यह compound हो गया C इसका नाम क्या हो गया 2-bromo 2-methyl numbering कर लेजे 123 तो 2 के साथ bromine लगा हुआ है और 2 2 यह पे 2 के साथ bromine लगा हुआ है और 2 के साथ methyl भी लगा हुआ है 2-bromo 2-methyl और पैंट चेन में 3 लॉंगे चेन में 3 कारवन एटम है इसलिए प्रो पैन ठीक है यह बन गया हमारा C और C एक Isomar है A का तो यह हमारा सारा reactions और A, B, C सारे compounds बन गए चलिए next question देखते हैं आज का class एहीं तक रखते हैं आज का class समाप्त करने से पहले आप लोगों से request है कि आप हमारे YouTube चैनल Experience Tutor को प्लीज सब्सक्राइब कर लें और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करें और लाइक करें बेल आइकन के notification को किपा on कर लें जिससे आप हमारा कोई फीडियो मिस नहीं करेंगे आपका दीन आपका आज का दीन काफी सुब हो और आपके exams में काफी अच्छे marks आएं इस सुब कामना के साथ हम लोग आज का lesson एहीं समात करते हैं जल्द ही मिलते हैं एक नए lessons के साथ नई class में तब तक के लिए आग्या दीजिए Thank you very much Thank you very much Thank you very much Thank you very much झाल झाल